नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सीएम नीतीश ने दी vishwakarma puja की बधाई। जल जीवन हरियाली के अधूरे कार्य होंगे पूरे। के के पाठक के आदेश के खिलाफ पटना हाई कोर्ट पहुंचे कोचिंग संचालक। राज्य के दो सौ पचासी डिग्री कॉलेज का प्रेजेंटेशन लेगा शिक्षा विभाग। बांग्लादेश के खिलाफ भारत की हार पर शोएब अख्तर का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सीएम नीतीश ने दी vishwakarma puja की बधाई। आज यानी कि 17 सितंबर को vishwakarma puja के रूप में मनाया जा रहा है। ऐसे में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा राज्य एवं देशवासियों को vishwakarma puja की बधाई देते हुए एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा गया है कि राज्य एवं देशवासियों को vishwakarma puja की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। भगवान विश्वकर्मा सृजन के प्रणेता हैं। आज का दिन सभी श्रमिक बंधुओं द्वारा उनकी आराधना का दिवस है। मेरा विश्वास है कि सभी श्रमिक भाई बहनों के सहयोग से राज्य निरंतर प्रगति के पथ पर अग्रसर रहेगा। जल जीवन हरियाली के अधूरे कार्य होंगे पूरे। राज्य में कुछ समय पहले 120 नवगठित और 12 नगर निकायों का क्षेत्र विस्तार या उत्क्रमित होने की वजह से इन क्षेत्रों में चल रहे जल जीवन हरियाली योजना के कार्यक्रम पूरे संपन्न नहीं हो पाए थे। ऐसे में अब इन नए नगर निकायों में अधूरी योजनाओं को पूरी करने के लिए कवायद शुरू कर दी गई है। बता दें कि यह काम नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा पूरा किया जाएगा। हालांकि पहले यह काम ग्रामीण विकास विभाग के जिम्मे था, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र के शहरी इलाकों में तब्दील होने के बाद इनमें मौजूद योजनाओं के क्रियान्वयन की जिम्मेदारी को बदल दिया गया। बता दें कि नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा अधूरी पड़ी सभी तरह की योजनाओं की सूची तैयार की जा रही है ताकि उनके बारे में सटीक जानकारी प्राप्त हो सके और उसके आधार पर काम को पूरा किया जा सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी तरह के नगर निकायों में दो लाख पैंतीस हजार नौ सौ छप्पन जल संरचनाएं हैं, जिनमें से एक लाख तेईस हजार तीन सौ नब्बे को फिर से विकसित करने की आवश्यकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राष्ट्रपति सीएम नीतीश ने दी जन्मदिन की बधाई। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तिहत्तर साल के हो गए हैं। ऐसे में आज उनके जन्मदिन के अवसर पर देश भर से उन्हें बधाइयां मिल रही हैं। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के मौके पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा बधाई देते हुए कहा गया कि प्रधानमंत्री मोदी जी को जन्मदिन की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। मेरी शुभेच्छा है कि अपनी दूरगामी दृष्टि तथा सुदृढ़ नेतृत्व में आप अमृतकाल में भारत के समग्र विकास का मार्ग प्रशस्त करें। मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि आप सदा स्वस्थ रहें और आनंद रहें तथा देशवासियों को अपने अप्रितम नेतृत्व के से लाभान्वित करते रहें। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जन्मदिन की बधाई देते हुए कहा कि माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी को जन्मदिन की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। उनके स्वस्थ एवं दीर्घायु जीवन की कामना है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और जमुई के सांसद चिराग पासवान के द्वारा पीएम मोदी को बधाई देते हुए कहा गया कि देश की प्रगति के पथ पर अग्रसर कर विश्व पटल पर भारत का मान बढ़ाने वाले लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को जन्मदिन पर उन्हें हार्दिक शुभकामनाएं। राष्ट्र निर्माण के लिए समर्पित आपका जीवन हम सभी के लिए प्रेरणा स्रोत है।
मदरसा शिक्षा बोर्ड के फौकानिया परीक्षा पैटर्न में हुआ बदलाव। बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड के द्वारा वर्ष 2024 से होने वाले फौकानिया और मौलवी की परीक्षा में कई बदलाव किए गए हैं और आगे भी किए जाएंगे। इसके लिए बोर्ड ने तैयारी शुरू कर दी है। बता दें कि फिलहाल फौकानिया और मौलवी की परीक्षा के प्रश्न पत्र में बदलाव किए गए हैं, जिसके तहत अब वर्ष 2024 से इस परीक्षा में बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके लिए बोर्ड के द्वारा ओएमआर सीट लागू करने का निर्णय लिया गया है। वहीं छात्रों का अंक पत्र और प्रमाण पत्र भी डीजी लॉकर में रखा जाएगा। इसके अलावा आने वाले दिनों में परीक्षा शैली में बदलाव होने वाले हैं। कदाचार मुक्त परीक्षा के संचालन में मदद मिल सके, इसके लिए हर परीक्षा केंद्र का बोर्ड से जोड़ा जाएगा। बोर्ड अध्यक्ष सलीम परवेज के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि विद्यार्थी राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में भाग ले सके, इसके लिए ओएमआर लागू होगा। के के पाठक के आदेश के खिलाफ पटना हाई कोर्ट पहुंचे कोचिंग संचालक। इकतीस जुलाई 2023 को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कोचिंग संस्थानों को स्कूल की टाइम में नहीं चलाए जाने संबंधित दिए गए आदेश को लेकर कोचिंग संस्थानों के द्वारा अपने और छात्रों के हितों के नुकसान के आधार पर पटना हाई कोर्ट से याचिका के माध्यम से अपील की गई है कि राज्य सरकार के इस आदेश को रद्द कर दिया जाए। बता दें कि कोचिंग संस्थानों का कहना है कि इससे पढ़ाने वाले लोगों के व्यवसाय में घाटा लगा है और साथ ही साथ छात्रों को भी नुकसान हुआ है, इसलिए इस मामले पर जल्द से जल्द सुनवाई की जाए। मिली जानकारी के अनुसार यह याचिका अधिवक्ता अभिनव श्रीवास्तव के माध्यम से कोचिंग एसोसिएशन ऑफ भारत व अन्य द्वारा दायर की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि के के पाठक की ओर से यह निर्देश दिया गया था कि राज्य भर के कोचिंग संस्थान सुबह नौ बजे से शाम चार बजे तक न खोले जाएं। बिहार में Dengue का मामला सत्रह सौ के पार। बिहार में Dengue के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि बीते दिन Dengue के 240 नए मरीज मिलने के बाद अब इस महीने में Dengue मरीजों की कुल संख्या 1760 हो गई है, जबकि इस वर्ष Dengue मरीजों की संख्या 2035 हो गई है। मालूम हो कि स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी किए गए आंकड़े के अनुसार बिहार की राजधानी पटना में सबसे ज्यादा तिरसठ Dengue के मामले सामने आए हैं। वहीं अन्य जिलों में भागलपुर, बेगूसराय, मुंगेर और औरंगाबाद शामिल है। ऐसे में Dengue के बढ़ते मामले को देखते हुए स्वास्थ्य सचिव संजय कुमार सिंह के द्वारा मेडिकल कॉलेज के साथ समीक्षा बैठक कर उन्हें Dengue को लेकर अलर्ट मोड में रहने का निर्देश दिया गया है। आपको बता दें कि अब बिहार में Dengue के चार वेरिएंट मिल चुके हैं, जिनमें से वेरिएंट डीईएन भी चार काफी दिनों बाद मिला है। गया में नहीं लगेगा बागेश्वर सरकार का दरबार। उनतीस सितंबर से पाँच अक्टूबर तक गया जी में बागेश्वर बाबा के नाम से प्रचलित पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का आयोजित होने वाला कथा और दिव्य दरबार अब नहीं लगेगा। बता दें कि ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि गया जिला प्रशासन के द्वारा कार्यक्रम कराने की अनुमति नहीं दी गई। हालांकि जिला प्रशासन की ओर से उनके रहने और उनकी सुरक्षा के लिए तैयारियां कर ली गई है। ऐसे में पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री तीन दिनों के लिए गया में रहने वाले हैं। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार वे गया जी में पितरों का पिंडदान करवाने आ रहे हैं। इस दौरान वे पिंडदान करवाने के अलावा विष्णुपद मंदिर में भगवान श्रीहरि के दर्शन भी करेंगे और इसके साथ ही वे मंगला गौरी और बोधगया महाबोधि मंदिर भी जाकर भगवान बुद्ध को नमन करेंगे। दरभंगा एम्स के जमीन को लेकर संजय झा का बयान।
दरभंगा एम्स निर्माण के लिए राज्य सरकार के द्वारा दी गई जमीन को लेकर बिहार सरकार के जल संसाधन सह सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय झा के द्वारा बयान देते हुए कहा गया है कि दिल्ली से आई केंद्र की टीम ने आवंटित जमीन का मुआयना करने के बाद पत्रकारों से बातचीत में कहा था कि जमीन एम्स के लिए उपयुक्त है, लेकिन बाद में पता नहीं क्या हुआ कि केंद्र सरकार दरभंगा में आवंटित भूमि पर एम्स निर्माण से मुकर गई। उन्होंने amit shah से गुजारिश की है कि वह एक बार खुद स्थल पर जाकर जमीन का मुआयना करे, तभी उन्हें पता चलेगा कि राज्य सरकार ने एम्स निर्माण के लिए कितनी बेहतरीन भूमि आवंटित की है। उन्होंने कहा कि मिथिला सहित संपूर्ण बिहार की जनता के भले के लिए केंद्रीय गृह मंत्री amit shah दरभंगा एम्स का निर्माण जल्द से जल्द करवा दे। राज्य सरकार की ओर से उस जमीन का मुआयना खुद कर और गहन समीक्षा के बाद ही उसे स्वीकृति दी गई थी। पुलिस स्टेशन से शराब लदी पिकअप वैन जब्त। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही, बल्कि शराब तस्कर उल्टा आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला वैशाली के सराय थाने का है, जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल मद्य निषेध विभाग को मिली गुप्त सूचना के आधार पर जब वैशाली जिले के सराय थाने में छापेमारी की गई तो वहां शराब से लदी एक पिकअप वैन को जब्त किया गया। इसके साथ ही इस दौरान विभाग के द्वारा पिकअप वैन पर शराब लाद रहे पांच लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। इस मामले के सामने आने के बाद अब पूरे पुलिस महकमा में हड़कंप मचा हुआ है। एक तरफ जहां शराब तस्करी का सीधा सीधा आरोप पुलिस महकमा पर लगा है, तो वहीं दूसरी ओर जिले के पुलिस कप्तान इस मामले की पड़ताल करने में जुटे हैं। बता दें कि फिलहाल उन्होंने इस मामले में कुछ भी बोलने से इनकार किया है। राज्य के दो सौ पचासी डिग्री कॉलेज का प्रेजेंटेशन लेगा शिक्षा विभाग। राज्य सरकार के शिक्षा विभाग के उच्च समीक्षा निदेशक डॉक्टर रेखा कुमारी के द्वारा राज्य के दो सौ पचासी संबद्ध डिग्री कॉलेजों के कुल सचिवों को निर्देश देते हुए यह जानकारी दी गई है कि अब इन संबद्ध कॉलेजों का संपूर्ण कागजात समेत तमाम पहलुओं की विभाग के द्वारा समीक्षा की जाएगी। इसके लिए कॉलेज की विस्तृत रिपोर्ट तलब की गई है। बता दें कि विभाग में इन सभी संबद्ध डिग्री कॉलेजों का पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन होगा, जो कि अठारह सितंबर से शुरू होगा और पाँच अक्टूबर तक चलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में कॉलेज के गेट के फोटो के साथ संबद्धता प्रमाण पत्र, संबंध प्रतिवेदन, आधारभूत संरचना, भूमि के कागजात, निबंधन संख्या, रकबा, खाता, खसरा संख्या, मालगुजारी रसीद, लैंड पोजीशन सर्टिफिकेट, नजरी नक्शा, लैब, कंप्यूटर लैब, पुस्तकालय की स्थिति, प्रोफेशनल वोकेशनल कोर्स का मान्यता प्राप्त नामांकित छात्र छात्रा एवं विगत सत्र का रिजल्ट होगा। बीआईटी पटना में बीटेक की खाली सीटों पर उन्नीस सितंबर को दाखिले का विशेष अवसर। अगर आप भी बीआईटी पटना में बीटेक में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि उन्नीस सितंबर को ग्यारह बजे तक आप बीआईटी पटना में बीटेक के सौ खाली पड़े सीटों के लिए आवेदन कर सकते हैं। मालूम हो कि नामांकन प्रक्रिया उन्नीस को ही कैंपस में ऑफलाइन तरीके से होगी। ऐसे में ऑनलाइन आवेदन करने वाले सभी छात्रों को दाखिला लेने के लिए कैंपस में आना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नामांकन मेधा सूची के आधार पर होगा। इसके लिए जेईई का मेन स्कोर और इंटर में साठ अंक जरूरी है।
वहीं 19 तक दाखिला प्रक्रिया समाप्त करने के बाद 20 से कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। मालूम हो कि इसके लिए आवेदन करने वाले सभी छात्रों को 19 सितंबर को कैंपस में ओरिजिनल सर्टिफिकेट, शुल्क आदि लेकर जाना होगा। बता दें कि इस बात की जानकारी निदेशक डॉक्टर अरविंद कुमार के द्वारा संवाददाता सम्मेलन में दी गई है। एमएलसी राधाचरण सेठ के दो सहयोगियों को ईडी ने किया गिरफ्तार। बीते दिन शनिवार को बालू सिंडिकेट और भ्रष्टाचार से जुड़े एक मामले को लेकर प्रवर्तन निदेशालय के द्वारा बड़ी कार्रवाई करते हुए आदित्य मल्टीकॉम के निदेशक समूह के अधिकारी जगनारायण सिंह और सतीश कुमार को गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि यह दोनों धनबाद से जुड़े हैं और यह दोनों दो दिन पहले गिरफ्तार बालू कारोबारी राधाचरण सेठ के साथ बालू सिंडिकेट में सहयोगी हैं। मालूम हो कि पिछले दिनों ईडी के द्वारा बालू सिंडिकेट से जुड़े लोगों के ठिकानों पर छापा मारा गया था। उस दौरान आदित्य मल्टीकॉम को भी नोटिस दिया गया था। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इनका ज्यादा कारोबार बिहार की राजधानी पटना, भोजपुर, सारण जैसे जिलों में है, तो वहीं झारखंड में धनबाद, रांची समेत अन्य दूसरे स्थानों पर है। अब ऐसा कहा जा रहा है कि गिरफ्तार जगनारायण सिंह और सतीश सिंह से पूछताछ कर सोमवार को ईडी के विशेष न्यायालय में इन्हें पेश किया जा सकता है। इंडिया गठबंधन के बहिष्कार वाले न्यूज एंकरों पर सीएम नीतीश का बयान। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए पहली बार विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया द्वारा 14 न्यूज एंकर्स को बहिष्कार करने के फैसले पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि इस बारे में उन्हें कुछ पता नहीं है। उन्होंने कहा कि हम क्यों पत्रकारों के विपक्ष में रहेंगे, जब पत्रकारों को पूरी आजादी मिल जाएगी तो पत्रकार को जो जो अच्छा लगेगा वह लिखेगा, उस पर नियंत्रण किया जाता है क्या? हम आज तक क्या उन पर नियंत्रण किए हैं? यह उनका अधिकार है, हम उनके खिलाफ नहीं है। उन्होंने कहा कि आप लोगों को भी पता है कि हम तो आप लोगों की इज्जत करते हैं, आप लोग हमसे पूछते हैं कि कुछ हल्का लिखिएगा, बाद में हमको कहा जाता है कि यह मत लिखो। इंडिया गठबंधन में हमारे साथ जो लोग हैं उन्हें लगा होगा कि इधर उधर कुछ हो रहा है, लेकिन हम किसी के खिलाफ नहीं हैं। बांग्लादेश के खिलाफ भारत की हार पर शोएब अख्तर का बयान। आज एशिया कप 2023 के फाइनल में श्रीलंका और भारत के बीच मुकाबला खेला जा रहा है, लेकिन इससे पहले भारत और बांग्लादेश के बीच हुए मैच में भारत को मिली हार पर पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज शोएब अख्तर के द्वारा चुटकी ली गई। उन्होंने कहा कि भारत के लिए यह हार शर्मनाक है। पाकिस्तान टीम जब श्रीलंका के हाथों हारी तो ऐसा कहा जाने लगा कि पाकिस्तानी टीम को पीटा गया है। अब जाकर उन्हें और पूरे पाकिस्तान को थोड़ी राहत मिली है। भारतीय टीम जाग जाओ, क्योंकि आप किसी भी टीम को हल्के में नहीं ले सकते। उन्होंने कहा कि विश्व कप में भारत और पाकिस्तान प्रबल दावेदार में से एक जाने जाते हैं, लेकिन वह किसी भी टीम को पसंदीदा का टैग नहीं देंगे, क्योंकि सभी टीमें अपने दिन पर किसी को भी हराने का दम रखती है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है।
बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, अमित कुमार, उमेश ऋषिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, कुश कुमार यादव, रंगीला भान प्रकाश, राजकिशोर महतो, मोहम्मद फहीम, पंकज कुमार पाल, मोहम्मद सकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप आज vishwakarma puja कैसे मना रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news। और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।